आप देख रहे हैं Himachal Tez Khabar.
क्षेत्रीय परिवहन अधिकारी चंबा ओंकार सिंह ने कहा कि प्रदेश सरकार द्वारा चार माह का टैक्स माफ कर दिया गया है। लिहाजा 1 अप्रैल 2020 से 31 जुलाई 2020 तक किसी भी ट्रांसपोर्टर को टैक्स जमा करवाने की आवश्यकता नहीं है। सरकार ने यह निर्णय कोरोना वायरस से बचाव को लेकर लागू लॉकडाउन व कर्फ्यू के चलते परिवहन सेवाएँ ठप होने के कारण लिया है। बताते चलें कि पिछले दो महीनों से जिस तरह से लॉकडाउन और कर्फ्यू के दौरान लोगों का घर से निकलना बंद हो चुका था, ऐसे में निजी बस ऑपरेटरों ने भी अपनी सभी बसों को खड़ा कर दिया था। परंतु अब जैसे ही थोड़े बहुत हालात सामान्य होने लगे हैं तो निजी बस ऑपरेटर फिर से बसें चलाने के लिए सरकार से प्रार्थना कर रहे हैं कि उनकी गाड़ियों को भी सामान्य तौर पर चलाया जाए ताकि उनका कोई नुकसान न हो। इन ऑपरेटरों ने प्रदेश सरकार का टैक्स माफ करने पर धन्यवाद करते हुए कहा कि इस लॉकडाउन के दौरान हम सभी निजी ऑपरेटरों की हालत बहुत ही खस्ता हो चुकी थी, लेकिन सरकार ने इन चार महीनों के टैक्स माफी से इन्हें बड़ी राहत मिली है। इन लोगों का यह भी कहना है कि सरकार निगम की गाड़ियों को तो आधी सवारियों को बिठाकर भी चला सकती है, लेकिन निजी गाड़ियों को इतनी कम सवारियों को लेकर चलना संभव नहीं है। इससे गाड़ी में पड़ने वाले डीजल का खर्चा भी पूरा नहीं होगा तो बाकी के खर्चे कहाँ से पूरे हो सकते हैं। उनका कहना है कि बैंक से कर्ज लेकर जो लोगों ने यह गाड़ियाँ ले रखी है, ऐसे में उनकी किस्तों के साथ अन्य खर्चे पूरे करना बड़ा ही मुश्किल है। अगर सरकार इस बारे कोई उचित फैसला नहीं करती है तो हम लोगों को गाड़ियाँ बेचनी पड़ेंगी। इस बारे आरटीओ चंबा ओंकार सिंह से बात की गई तो उन्होंने बताया कि कोरोना महामारी के दौरान चंबा के सभी सरकारी व गैर सरकारी लोगों ने इस दौरान अपनी गाड़ियों को बंद कर दिया था, लेकिन सरकार द्वारा इनकी मुश्किलों को देखते हुए रियायत के तौर पर सार्वजनिक सेवाएँ वाहनों, मालवाहक वाहनों, शिक्षण संस्थानों की बसों, निजी सेवा वाहनों के टोकन टैक्स और स्पेशल रोड टैक्स, विशेष पथ कर में छूट दी गई है। इसके अलावा जिन ट्रांसपोर्टरों ने मार्च माह में टैक्स जमा नहीं करवाया था, वे अगस्त माह में टैक्स जमा करवा सकेंगे। जहां तक टैक्स को लेकर बात है तो सभी प्रकार के टैक्स सरकार ने माफ कर दिए हैं।
जो प्रदेश सरकार ने हिमाचल के बसों के लिए जो चार महीने का टैक्स जो माफ़ किया है, वो एक सरकार का सराहनीय कदम है। पर इसमें एक बात और है ना, अगर वो सरकार चार महीनों का इन बसों का टैक्स जो माफ़ कर रही है तो उन बसों को सड़कों पर भी चलना चाहिए, क्योंकि हम जैसे गांव से आते हैं, कहीं से भी आते हैं, हमारे पास ना कोई व्हीकल है ना कोई कुछ है, तो हमें तो बसों का ही सहारा लेना पड़ता है। तो मैं सरकार से मांग करता हूं कि जो इन्होंने चार महीने का बसों का किराया माफ़ किया है तो उन बसों को सड़कों को भी दौड़ाया जाए, ताकि लोगों को, दूर दराज से आने वाले लोगों को बसों की सुविधा मिल सके।
इसके बारे में मैं राज्य सरकार हिमाचल प्रदेश व विशेष करके मुख्यमंत्री जी हिमाचल प्रदेश का बहुत आभारी हूँ, जिन्होंने इस कठिन परिस्थिति में ये जो चार महीने का हमारा रोड टैक्स और एसआरटी जो है वो माफ़ किया है, क्योंकि हम लोगों की हालत बहुत नाजुक थी। इस लॉकडाउन में हमारी गाड़ियाँ खड़ी हैं और इससे हमें बहुत नुकसान हो रहा था, तो थोड़ा पूरा इससे हमें थोड़ी राहत मिली है। इसके लिए हम प्रदेश सरकार और ख़ास करके मुख्यमंत्री जी का हम बहुत धन्यवाद करते हैं। ऐसा है इसमें प्रदेश सरकार अगर गाड़ियाँ चलाती है तो क्योंकि एचआरटीसी को जो है वो सरकार की मदद मिलती है, जिससे अगर वो गाड़ी चला लेते हैं तो उनको इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। परंतु प्राइवेट बस वालों को इसका बहुत फ़र्क पड़ता है, क्योंकि हमारी गाड़ियाँ खड़ी हैं। जिस हिसाब से इन्होंने 50 परसेंट पर ये चलाने के जो निर्देश आगे होंगे तो उससे जो है हमारा तो डीजल का खर्चा ही पूरा नहीं होगा। हम ड्राइवर कंडक्टरों की तनख्वाह और बाकी स्पेयर पार्ट का खर्चा और बाकी जो खर्चे हैं वो पूरे नहीं होंगे, लाभ की तो अलग बात है। तो इससे हमें बहुत मुश्किल है। इसके लिए भी मेरी सरकार से गुजारिश है कि वो इसके बारे में सोचे और हम जो प्राइवेट बस ऑपरेटर्स हैं उसको कोई विशेष प्रोत्साहन देकर जो है गाड़ियाँ चलाने की कृपा करें।
जो कोविड नाइन्टीन जो बीमारी फैली है, उसके दौरान एहतियात बरतते हुए और पूरी सावधानियाँ बरतते हुए सारी गाड़ियाँ बंद कर दी गई थी। ऑपरेटरों ने गाड़ियाँ रोक ली थी। लेकिन जब गाड़ियाँ नहीं चली तो इनकी भी डिमांड थी कि जब गाड़ियाँ नहीं चली तो हमें सरकार की तरफ से राहत मिलना चाहिए। तो सरकार ने इसको गंभीरता से लेते हुए और वाहन स्वामी की प्रॉब्लम को समझते हुए चार महीने का टैक्स जो है वो एग्जम्प्ट कर दिया गया है। वो पहली अप्रैल से लेके इकतीस जुलाई तक का टैक्स जो है वो एग्जम्प्ट कर दिया गया है। और मार्च में जो नॉन ऑपरेशनल का टैक्स था उसको एडजस्ट किया जाएगा और जिन्होंने मार्च का टैक्स नहीं दिया है उनको सरकार ने ये फैसिलिटी दे, दे रखी है कि वे अगस्त में अपना टैक्स जमा करवा सकते हैं। जो टैक्स हैं उसमें टोकन टैक्स बसों का है, ट्रकों का है, टैक्सियों का है, सभी प्रकार के टोकन टैक्स वो एग्जम्प्ट कर दिए गए हैं और बसों का जो स्पेशल रोड टैक्स लगता है उसको भी सरकार ने माफ़ किया हुआ है।